ओम सिरी गनी शायनम दोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 जून बंगलवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए मंगरवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आपके लिए आज काम्याबी प्राप्त होनी की संभवना अच्छी बन रही है संतान पक्षशे संतुष्टी आज आपको प्राप्त हो सकती है समय के नुशार संतान का शयोग भी आज आपको प्राप्त हो सकता है संतान के कुरिया गलापो तथा घर परिवार की आवश्यक्ताओं पर आज आप घरे उतरने का प्रियास करें दोस्तो आपके संचार कोशल और संबंदों में विस्तार होगा और आप प्रकरती और जीवन से आज बहुत कुछ सीखेंगे दोस्तो आज आपके कुछ नए दोस्त भी बनेंगे आप भविश्य हितू अनेको योजनाएं आज बनाएंगे जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी और लंबे समय से अटकी हुई आपकी अनेको एक्छाओं की आज पूर्ती होगी यदोस्तो साथि साथ आज आपके लिए दूर की यात्राईं भी होगी जो आपके लिए अतिलाबकारी सिद्ध होगी और उनके दुआरा आपको अच्छा धनलाब भी होगा और साथि साथ आपके मान सम्मान में भी व reflective होगी मल्टी लेशनल कंपनियों में कार्य करने वाले लोगों के लिए आज का समय बहुती अच्छा रहेगा आपकी अनेक महत्व कांच्छाओं के आज पूर्ण होने की संभावना हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो पड़ाई लिखाई से संबंदित आज आपको अच्छे सफलता प्राप्त हो सकती हैं भूमी वाहन इत्यादी का भी आज आपके लिए योग बन रहा हैं अपने जन्म पूजा करने के साथ साथ अपने आप पर भरोसा जादा करें दोस्तो राजनीतिक लाब प्राप्ति के भी दरश्टी से इस्थितियां आज काफी आपके लिए अनुकूल हैं साथ ही साथ संतान के प्रती आपका वहवार काफी अच्छा रहेगा और संतान की प्रगर्ती से आप काफी संतुष्ट होंगे विध्यारतियों को उनके प्रिणाओं में आज सफलता प्राप्त होगी और उन्होंने जिस दिन के लिए महनत की थी वह महनत कामियाब हो जाएगी साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिलचस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवड़तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी एक्छा आपको सयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों मित्र भाई बंदू इत्यादी के साथ भेतर संबंद हो सकते हैं जिससे कामकाज के साथ साथ घर परिवार में भी एक दूसरी के प्रती काफी अच्छी संभावना उत्पन हो सकती हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं दोस्तों किसी भी प्रकार के वित्ते निवेश के लिए आज बहुती सोच समझ कर आगे बढ़ें यदि इस छेतर के जानकार या विसे सग्यों से सुजाव और सला लेकर ही कोई कारे करेंगे तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा दोस्तों आज का दिन आपके लिए किसी अंजान तनाव पूर्ण इस्ठिती उत्पन कर सकता है थोड़ा साफधान रहे दोस्तों साथी साथ आपको अपने करे छेतर में थोड़ा ध्यान देनी के आवश करता है को कि आपके विरुद आज कोई सडियंत्र हो सकता है अत्वा कोई आपके विरुद कोई चाल चल सकता है जिसके कारण आपको मानहनी उठानी पड़ सकती है अपना कार्याले आप पूरी इमनदारी से करें किसी को भी ऐसा मौका ना दें जिससे आपको कोई परिशानी उठानी पड़े यह दोस्तों आफिस अत्वा कार्याले में अपने सेह कर्मियों पर भरोसा ना करें तो कि यदि आप ऐसा करते हैं तो वह आपके भरोसे का नाजाय ये फायदा भी उठा सकते हैं और आपको चोड़ी चुपे नुकसान पहुचेने का भी प्रियास कर सकते हैं जिसके कारण आफिस में आपकी छवी को नुकसान उठाना पड़ सकता है सावधन रहें दोस्तो आपका जीवन साथी आपको आपके प्रतेक कारे में समर्थ हंदेगा और समय आने पर आपकी साहता भी अवश्य करेगा इसके परिणाम से रूप आपका वहवाईक जीवन काफी अच्छा रहेगा जीवन साथी के साथ मदूर संबंद होने की भी संभावना बढ़ सकती है तथा आवश्यक्ता अनुसार हर जगा जीवन साथी का भी शयूग आपको प्राप्त होगा इसलिए जीवन साथी के साथ मदूर संबंद बनाए रखना आपके लिए बहतर हो सकता है दोस्तो साथी साथ आपको यह बात का विध्यान रखना चाहिए कि प्यार और रिस्ते अपने पन इसने और प्यार से चलते हैं इसलिए किसी भी रिस्ते में अडियल रवया मत अपनाईए और हवा के रुक को देखते हुई कोई कारे कीजिए या दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है या दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती सुव फलदाई रहेगा वैपार धंदा आज अच्छा चलेगा और आर्थिक इस्तिती काफी मजबूत रहेगी आज आपके लिए आस्मिक धनलाब के भी अनेको योग बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा जी हाँ दोस्तो आपको अपने कारों से आज अच्छा लाब भी होगा और आपके केरियर में आपकी इस्तिती काफी मजबूत होगी यदि आप किसी मित्र के साथ कोई वैपार कर रहे हैं तो इस दोरान आपको अधिक लाब मिल सकता है नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है विध्यार्कियों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो घर में के गिरहों की यूती आपके स्वास्थ को प्रभावित कर सकती है इसलिए एक नियम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद कुछ मीठी पूडियां बनाएं इसके बाद आप इन मीठी पूडियों को भगवान बजरंग बली का इसमरा करते कर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल रहे हैं समस्त परेशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार रहें बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तों भगवान जरंगबली अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद